Brought to you by 5paisa.com. Investing made easy and rewarding. Download the app now.
नमस्कार, आप देख रहे हैं BIZTAK, मैं हूं रजत देवगन। भयंकर बिकवाली आज के सत्र में भारतीय बाजार में देखने को मिली और एक बार तो डरा दिया था, क्योंकि जिस क्वांटम की बिकवाली थी, जिस तरीके से टूट रहे थे वन वे ट्रैक पे दोपहर तीन बजे के बाद, उसे तो लगा था डर। एक बार तो ऐसा लगा किसी ना किसी तरीके से आज बाजार बंद हो जाए, क्योंकि हमने 17,150 के लेवल को दिन भर बचाया, लेकिन दोपहर बाद एकदम से 17,100 भी गया, 17,000 भी गया। क्लोजिंग है 16,958 की। आज के दिन का निचला स्तर है 16,824 और अगर हाई से देखेंगे, यानी आज 17,275 का जो हाई लगा था वहां से अगर देखेंगे तो एक बार तो निफ्टी हाई से लो तक चार सौ इक्यावन अंक लुढ़क चुका था। क्लोजिंग में 215 अंक साफ हुए हैं निफ्टी के। निफ्टी बैंक तीन सौ सतासी अंक लुढ़कता हुआ नजर आया। सेंसेक्स में 703 अंकों की गिरावट देखने को मिली। आप देख रहे हैं BIZTAK पे मार्केट अपडेट, लेकिन एक और खबर है आपके काम की, डाउनलोड कीजिए 5paisa app, जहां पर आपको मिलेंगे 4000 से ज्यादा स्टॉक्स की research, research tools, advance platforms और एक्सपर्ट एडवाइस, वो भी 0% ब्रोकरेज और फ्लैट ट्वेंटी रुपीज पर ट्रेड पर। तो देर मत कीजिए, डाउनलोड कीजिए 5paisa app. अब तो सबको पता है, निवेश हुआ आसान और लाभदायक। कई तरीके के मैसेजेस व्हाट्सएप पे फ्लोट होने शुरू हो गए थे रशिया और यूक्रेन के युद्ध को लेकर, वहां पर जिस तरीके की गतिविधियां भी चल रही हैं, लेकिन जो मेजर कारण बाजार का है वो आपको समझाते हैं। और 4 अप्रैल इस तारीख को नोट कर लीजिए। पहले तो पहले तो ये समझाते हैं कि निफ्टी पे 4 अप्रैल के बाद हुआ क्या, निफ्टी बैंक में 4 अप्रैल के बाद हुआ क्या। आपको याद होगा कि एचडीएफसी, एचडीएफसी बैंक के मर्जर की घोषणा हुई थी, दोनों ही एंटिटीज में अच्छी तेजी देखने को मिली थी और उसका नतीजा यह कि बाजार एक बार 18,000 के लेवल को पार कर गया था और निफ्टी बैंक में जबरदस्त तेजी देखने को मिली थी। तो 4 अप्रैल को निफ्टी का हाई था 18,114, आज का निचला स्तर है 16,824। हाई से लो तक देखेंगे, 4 अप्रैल के हाई से 19 अप्रैल के लो तक, तो 1290 अंकों का फॉल निफ्टी पे हम देख चुके हैं, लगभग 7% साफ। निफ्टी बैंक 4 अप्रैल का हाई था 38,765, आज का निचला स्तर है 35,926, यानी कि 2,839 अंकों का फॉल हाई टू लो देखेंगे तो होता हुआ नजर आया है, यानी कि सवा सात परसेंट की गिरावट। आज निफ्टी पे जिस तरीके की क्वांटम की सेलिंग थी, उसमें जो लीडरशिप संभाली हुई थी गिरावट की, यानी कि कमान संभाली हुई थी गिरावट की, उसमें था एचडीएफसी बैंक और एचडीएफसी। ये आज ही नहीं, पिछले 9 दिन का ट्रेंड है जब दे दोनों ही एंटिटीज वन वे ट्रैक पे टूट रही हैं और निवेशकों को कर दिया है हैरान। जिस तरीके की बिकवाली इन स्टॉक्स में देखने को मिली उस पर भी चर्चा करेंगे, लेकिन आज एचडीएफसी बैंक लगभग बासठ अंक कंट्रीब्यूट करता हुआ नजर आया निफ्टी की गिरावट में। एचडीएफसी लगभग इकसठ अंक, शेयर्स में छह परसेंट चार परसेंट की गिरावट देखने को मिल रही थी। इन्फोसिस ये तो नतीजों के बाद टूट ही रहा है और आज भी चौवन अंकों की गिरावट का कंट्रीब्यूशन निफ्टी में देता हुआ नजर आया। आईटीसी, टीसीएस, तो ये देखिए आप लिस्ट तो देखिए एक बार, हैवी वेट्स। चलिए अब ये समझते हैं कि एचडीएफसी और एचडीएफसी बैंक में गिरावट किस क्वांटम की देखने को मिल रही है और आखिरकार क्यों निवेशकों का इतना नुकसान होता चला गया। 4 अप्रैल ये तारीख जब घोषणा हुई कि एचडीएफसी का मर्जर एचडीएफसी बैंक में होने जा रहा है और एचडीएफसी के शेयरधारकों को 25 शेयर्स के बदले एचडीएफसी बैंक के 42 शेयर्स मिलेंगे। बातें ऐसी हुई कि कॉस्ट ऑफ इनकम घटती हुई नजर आएगी, स्ट्रॉन्ग सिनर्जीज होंगी दोनों के बीच में। एचडीएफसी बैंक के लार्ज जो ब्रांचेज हैं नेटवर्क उसका फ़ायदा होगा और एचडीएफसी के जो लोन पोर्टफोलियो उसका फ़ायदा एचडीएफसी बैंक को होगा। तो ये बातें तो बहुत बढ़िया बढ़िया थी, लेकिन उसके बावजूद आप जो प्राइस परफॉर्मेंस है उसको देखिए, नौ दिनों से ये दोनों ही शेयर्स लगातार टूट रहे हैं और हैवी वेट्स हैं, इंडेक्स में बहुत भारी पकड़ रखते हैं, ये वेटेज बहुत ज़्यादा है। एचडीएफसी चार अप्रैल का जो हाई था वो था 2933 और आज का जो क्लोज है वो है 2140, यानी कि अगर हाई से देखेंगे चार अप्रैल के हाई से तो लगभग 27 परसेंट सुपड़ा साफ हो चुका है। और ऐसे ही एचडीएफसी बैंक का 22 परसेंट नेगेटिव रिटर्न है हाई से, क्योंकि चार अप्रैल को जो हाई था वो था 1722 का और आज की क्लोज है 1342 की। ऐसी अगर क्लोज टू क्लोज देखेंगे तो एचडीएफसी चार अप्रैल को बंद हुआ था 2680, यानी कि चार अप्रैल को ही मुनाफा वसूली शुरू हो गई थी और 2140 आज का क्लोज है, कुल मिलाकर 20 परसेंट साफ क्लोज टू क्लोज। और HDFC bank closing to closing देखेंगे तो 19 परसेंट साफ हो चुका है, क्योंकि 4 अप्रैल को 1656 पे क्लोज हुआ था और आज क्लोजिंग है 1342 की। निवेशकों को भारी नुकसान उठाना पड़ा है। एचडीएफसी में नब्बे हजार करोड़ का मार्केट कैप साफ हो चुका है, पिछले नौ ट्रेडिंग सेशन का डेटा बताता है। और एचडीएफसी बैंक में 4 अप्रैल से अब तक देखेंगे तो एक लाख छियासठ हजार करोड़ का मार्केट कैप साफ हो चुका है। इंट्राडे बेसिस पे आपको याद होगा कि 4 अप्रैल को दोनों ही शेयर्स 14 परसेंट से 19 परसेंट के आसपास बढ़े थे। एचडीएफसी बैंक 14 परसेंट और एचडीएफसी लिमिटेड इंट्राडे बेसिस पे 19 परसेंट से ज्यादा बढ़ा था। अंत में 9 परसेंट दस परसेंट क्लोजिंग बेसिस पे सेटल होते हुए नजर आए थे, लेकिन उसके बाद दो गुने से ज्यादा रफ्तार से दोनों ही स्टॉक्स टूटे हैं। इतनी बड़ी गिरावट के पीछे कारण क्या है ये भी समझना बहुत ज्यादा जरूरी है। देखिए, एक तो ये जो नेट एंटिटी बनेगी ये देश की सबसे बड़ी फाइनेंशियल एंटिटी बनने जा रही है, पर इस मर्जर का असर क्या होगा? जो नई एंटिटी होगी इसको अब अर्थव्यवस्था में जिस तरीके का स्लो डाउन देख रहे हैं उससे परफॉर्मेंस कैसे होगी, लोन ग्रोथ पे कितना असर आएगा, वो कहीं ना कहीं सवाल खड़ा हो रहा है, क्योंकि हम देख रहे हैं कि इस समय अर्थव्यवस्था में स्लो डाउन देखने को मिल रहा है, महंगाई की चिंता सता रही है और ऊपर से ब्याज दरें बढ़ने का खतरा है। इन सभी चीज़ों को फैक्टर इन करना पड़ेगा और ये बड़े-बड़े सवाल अब खड़े हो गए हैं कि अब लोन में हो सकता है कि धीमापन देखने को बढ़े और इनके मार्जिन पर असर आता हुआ नजर आए। अब इंटरनल्स जो हैं इस डील के, जैसे कि सभी सब्सिडरीज जो हैं एचडीएफसी लिमिटेड की, उसका उनका विलेज है वो एचडीएफसी बैंक में होने जा रहा है, लेकिन वो रेगुलेशंस का पालन कैसे करेंगी सब्सिडरीज, ये भी बहुत बड़ा सवाल है। ऊपर से जो रिजर्व रिक्वायरमेंट्स होती हैं, जैसे कि एसएलआर, स्टैट्यूटरी लिक्विडिटी रेशियो जो रिक्वायरमेंट होती है, उसमें भी इजाफा होने जाएगा, क्योंकि एचडीएफसी फिलहाल तेरह परसेंट जो उनके डिपॉजिट्स होते हैं वो एसएलआर मेंटेन करता है, लेकिन नई एंटिटी को कहना यह है कि लगभग अट्ठारह परसेंट नेट डिमांड और टाइम लाइबिलिटीज का एसएलआर मेंटेन करना पड़ेगा, तो वो भी कहीं ना कहीं दबाव पैदा कर सकता है। प्रायोरिटी सेक्टर लेंडिंग का रेगुलेशन जो है उसको कैसे फॉलो करेगी नई एंटिटी, एक और सवाल। और ऊपर से छोटी अवधि में सभी ब्रोकिंग हाउसेज, बड़े broking houses, international broking houses ये मानते हैं कि रिटर्न ऑन इक्विटी यानी कि रिटर्न रेशियोज पर दबाव रह सकता है। तो बड़े-बड़े सवाल खड़े हो गए हैं। अच्छा, एक और बहुत बड़ी बात यह है कि Mutual Funds का अपर कैप जो होता है किसी भी एंटिटी में निवेश करने का, वो होता है दस परसेंट का। ये तो बहुत बड़ी एंटिटी बनने जा रही है, तो Mutual Funds वो दस परसेंट का कैप का पालन कैसे करेंगे, ये भी एक और सवाल है। तो सवाल पे सवाल खड़े हो गए और टेंशन हुई मार्केट को, और उसके बाद जो धुलाई हुई है एचडीएफसी और एचडीएफसी लिमिटेड की, सुपड़ा साफ हुआ है। पिछले नौ दिनों से तो हम देख रहे हैं कि इतना दबाव डाला हुआ है एचडीएफसी ने और एचडीएफसी लिमिटेड ने H D F C bank ने मार्केट्स पे कि वन वे ट्रैक पे ये टूट रहे हैं और बाजार भी टूट रहा है। आज के सत्र पे फिर से लौटते हैं। एडवांस डिक्लाइंस निफ्टी के छह शेयर्स, मात्र छह शेयर्स बढ़ने वाले और चौवालीस आज के सत्र में लाल निशान में बंद हुए हैं। निफ्टी लूजर्स में आप एचडीएफसी को ही पाएंगे, आज सवा छह परसेंट का गोता लगा गया। एचडीएफसी लाइफ साढ़े पांच परसेंट नीचे, एसबीआई लाइफ चार परसेंट से ज्यादा लुढ़का, एचडीएफसी बैंक चार परसेंट नीचे था और टाटा कंज्यूमर भी चार परसेंट टूटता हुआ नजर आया। जो चढ़े उसमें पहले पायदान पर निफ्टी पे था अपोलो हॉस्पिटल्स सवा पांच परसेंट ऊपर, कोल इंडिया सवा तीन परसेंट ऊपर, रिलायंस इंडस्ट्रीज सरप्राइज मूव दे गया और तीन परसेंट से ज्यादा चढ़ गया। बीपीसीएल, आईसीआईसीआई बैंक में तेजी देखने को मिली। आईसीआईसीआई बैंक शुरुआत तो उसने बहुत बढ़िया की थी, लेकिन लेटर हाफ में जैसे ही बाजार टूटा तो ये भी सरेंडर कर गया। ऐसे ही हाल बीपीसीएल का भी हुआ। आ, जो दबाव वाले सेक्टर्स थे अक्रॉस द बोर्ड बिकवाली तो देखने मिल रही थी, लेकिन आईटी सेक्टर बहुत ज्यादा पिटाई इन स्टॉक्स की हो रही है। माइंडट्री का नतीजों का इंपैक्ट था, शुरुआत तो इसकी ठीक हो रही थी, कुछ डेढ़ परसेंट के आसपास ही गिरावट देखने को मिल रही थी, तो ऐसा लग रहा था कि संभल जाएगा, लेकिन जब दिन खत्म हुआ तो नौ परसेंट नीचे धड़ाम। एल एन टी इन्फोटेक आठ परसेंट से ज्यादा टूटा। Tech Mahindra, Infosys, HCL Tech, L and T technology services, Coforge, TCS हालत बहुत खराब थी, दो परसेंट से साढ़े तीन परसेंट लुढ़क गए। इसके अलावा एफएमसीजी, टाटा कंज्यूमर, आईटीसी चार परसेंट से ज्यादा टूटे हैं। McDowell, Godrej consumer, UBL, Colgate, HUL तीन परसेंट से ज्यादा लुढ़कते हुए नजर आए। रियल्टी स्टॉक्स का दिन बिल्कुल खराब था। लोधा छह परसेंट नीचे, इंडिया बुल्स रियल एस्टेट छह परसेंट नीचे, ओबरॉय, डीएलएफ, गोदरेज प्रॉपर्टीज तीन परसेंट से साढ़े पांच परसेंट टूट गए। मीडिया में network eighteen, Zeel, PVR, Nazara, TV eighteen broadcast तीन परसेंट से साढ़े चार परसेंट के आसपास का गोता लगा गए। और जो दिक्कत बनी उसमें थे फाइनेंशियल सर्विसेज, जिसमें गिरावट को लीड करा था एचडीएफसी, एचडीएफसी लाइफ और एचडीएफसी बैंक, तीनों ही स्टॉक्स ढेर थे, चार परसेंट से छह परसेंट से ज्यादा का गिरावट देखने को मिली। आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल साढ़े पांच परसेंट टूटा, श्रीराम ट्रांसपोर्ट पांच percent, SBI life, HDFC, AMC, इन तमाम स्टॉक्स में गिरावट देखने को मिली है। और दिक्कत हम ऑलरेडी बता चुके हैं कि फाइनेंशियल सर्विसेज में ही है और खासतौर से एचडीएफसी ग्रुप के समूह के स्टॉक्स में। जो चढ़े उसमें ऑयल एंड गैस शामिल था, उसमें भी चुनिंदा स्टॉक्स जिसमें रिलायंस लीड कर रहा था, आज बाजार को संभालने की कोशिश कर रहा था लेकिन नाकाम रहा। तीन परसेंट आज तेज हुआ ये स्टॉक। एचपीसीएल दो परसेंट से ज्यादा चढ़ा, ऑयल इंडिया और बीपीसीएल में हल्की तेजी देखने को मिली। आ, सरकारी कंपनियों का इंडेक्स चढ़ गया जिसको कोल इंडिया संभाले हुए था, तीन परसेंट ये ऊपर, एनएलसी इंडिया पौने तीन percent, oil India, NHPC, Satluj Jal Vidyut Nigam जैसे स्टॉक्स में हल्की खरीदारी होती हुई नजर आई। लेकिन वायदा कारोबार में जहां पर बड़े सौदे डलते हैं उसमें चंबल फर्टिलाइजर दस परसेंट लोअर सर्किट, इसके अलावा माइंडट्री आठ परसेंट से ज्यादा टूटा, L and T Infotech, Intellect Design, HDFC साढ़े पांच परसेंट से सात परसेंट का गोता लगा गए। गिरते बाजार में कुछ दबंग भी साबित हुए जहां पर तेजी देखने को मिली, कॉन्ट्रा ट्रेंड था, उसमें दो स्टॉक्स थे आज सुबह से ही तेज थे, एमआरपीएल और चेन्नई पेट्रो। एक बार तो एमआरपीएल बीस परसेंट ऊपर हो गया था, लेकिन दिन खत्म हुआ इसका नौ परसेंट पे। चेन्नई पेट्रो आठ परसेंट चढ़ा, बोदल केमिकल, सनफ्लैग, एचएसआईएल जैसे स्टॉक सात परसेंट से साढ़े सात परसेंट मजबूत हुए। उषा मार्टिन, जीएमडीसी, ग्रेफाइट और गुजरात अंबुजा एक्सपोर्ट्स पाँच परसेंट से लगभग सात परसेंट उछलते हुए नजर आए। नव भारत वेंचर्स और मिंडा कॉप पाँच परसेंट उछलते हुए नजर आए। अब आगे क्या होगा? देखिए, सत्रह हजार के नीचे की क्लोजिंग बिल्कुल ठीक नहीं है और ये हम रोज़ बोल रहे हैं कि बाजार किसी भी सपोर्ट पे अटक नहीं रहा है, लगातार टूटता चला जा रहा है, तो जो रेजिस्टेंस लेवल्स हैं वो भी नीचे ही शिफ्ट होते चले जा रहे हैं। अब आज की जो क्लोजिंग है वो तो और भी भयंकर थी, क्योंकि हमने फिर से 200 दिन की औसत को वॉयलेट कर दिया, 200 दिन के औसत के नीचे जाके क्लोज हुए हैं। बार बार यही कह रहे थे कि 17,000 बहुत इंपॉर्टेंट लेवल है इस सीरीज के लिए, लेकिन उसको भी बाजार आज संभाल नहीं पाया और जिस क्वांटम, जिस मैग्नीट्यूड पर टूटा, टूटा है आज के सत्र में, वो भी लेटर हाफ में, तो उससे कह सकते हैं कि क्लोजिंग तो वीक है। कुछ बाउंस भी आया तो सेल ऑन राइज मार्केट है। लार्ज कैप शेयरों में जो बिकवाली हो रही है उसी से ही टेंशन पैदा हो रही है और अब निफ्टी पे 17,200, 17,300 को ही निकालना बहुत बड़ी चुनौती हो जाएगी। नीचे कहाँ तक फिसल रहे थे, जहां आज क्लोज हुए हैं वही बहुत इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल्स थे जो आज टेस्ट करके एक बार उछला है मार्केट। सत्रह आठ सौ पचास, सोलह आठ सौ पचास तक की ही उम्मीद थी, लेकिन वहीं से एकदम से पलट गया। तो अब एक तो यही सोलह आठ सौ पचास को ही देखना होगा कल, और दूसरा अगर इसके नीचे जाते हैं तो सोलह छः सौ और सोलह छः सौ साठ ये इंपॉर्टेंट लेवल्स रहेंगे मार्केट के लिए। लेकिन हाँ, इस समय हम यही कह रहे हैं कि मार्केट में जिस तरीके की बिकवाली, तो अपनी जो पोजीशन साइजिंग है उसको कम कीजिए, थोड़ा हल्का रहिए। बाय एंड डिप्स की मार्केट है, निवेशकों की कोई प्रॉब्लम है नहीं, लंबी अवधि के जो निवेश है उनको जारी रखिए एस आई पी के थ्रू। लेकिन हाँ, ट्रेडर्स के लिए थोड़ी दिक्कत डेफिनेटली बनती हुई नजर आई है। और एफ I S ऊपर से भारत छोड़ो आंदोलन पे ऐसा लग रहा है फिर से आ गए हैं, क्योंकि आज के सत्र की बिकवाली कैश मार्केट में है पाँच हज़ार आठ सौ बहत्तर करोड़ की, कल की बिकवाली थी छः हज़ार तीन सौ सतासी करोड़ की, सिर्फ कैश मार्केट्स में फिगर। ये जो, जो दो दिन में हुआ है वो लगभग ग्यारह हज़ार बारह हज़ार करोड़ रुपए की बिकवाली कैश मार्केट में दो दिनों में कर गए हैं एफ I S. तो इस समय दिक्कत तो है मार्केट में और आज की क्लोजिंग वीक कही जाएगी। फाइनेंशियल्स और IT, ये दो ऐसे तबके जो मार्केट को ड्रैग कर रहे हैं अभी।